हेलो गाइस, तो आज की जो हमारी पोस्ट है वो कुछ स्पेशल है, थोड़ी अलग है, थोड़ी हटके है, थोड़ी फंकी टाइप की है।
हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब। सोशल मीडिया का ये जो पोस्ट बना रहे हैं आप देखकर समझ ही गए होंगे ये जो पोस्ट हमारी किस टॉपिक पे रहने वाली है।
आप स्क्रीन पे देख रहे हो।
ये स्पेशल सेल पर रहने वाली है और क्या सेल कर रहे हैं हम आप जान ही चुके होंगे। तो चलिए गाइस वीडियो करते हैं स्टार्ट। हम ये बनाएंगे photoshop से। तो हम आगे अपने photoshop के डेस्कटॉप पे। गाइस इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। अगर आप टूल्स को, ऑप्शंस को, ट्रिक्स को कुछ नया सीखना चाहते हो तो एंड तक वीडियो को देखना। तो हमेशा की तरह क्रिएट न्यू पे करेंगे क्लिक, क्रिएट न्यू पे करेंगे क्लिक। उसके बाद हमारे पास एक ऑप्शन खुलेगा, यहाँ पर हम अपनी कस्टम फाइल सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे डालेंगे टाइटल। और ये जो साइज़ है फाइल का वो अठारह सौ अठारह सौ है। पिक्सल लेंगे, रेजोल्यूशन सेवेंटी टू रखेंगे, R G B colour, white layer और क्रिएट पे कर देंगे क्लिक। उसके बाद गाइस कुछ ही देर में हमारा ये डेस्कटॉप हो जाएगा ओपन। इसे कहते हैं photoshop का वर्क स्पेस, इसको कहते हैं वर्क स्पेस। इसको अपने अकॉर्डिंग सेट कर लेना, इसके पैनल, इसके ऑप्शन, इसके टूल आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो। तो सबसे पहले हम स्टेप बाय स्टेप काम करेंगे। सबसे पहले हम हमारी जो लेयर है वाइट लेयर, उस पर एक कलर फिल कर देते हैं। तो मैंने यहाँ पर मेहंदी कलर फिल किया है। जो ग्रीन है उसका डार्क ग्रीन कह लो इसे, या मेहंदी कलर कह लो, और उसका हल्का सा लिटिल बिट कॉम्बिनेशन लूँगा मैं ताकि ये थोड़ा लाइटली लगे। येलो का थोड़ा कॉम्बिनेशन लिया है। उसके बाद राइट हैंड में बनाऊंगा मैं एक रेक्टेंगल। आपको अपने लेफ्ट हैंड में टूल है रेक्टेंगल टूल, वहाँ से रेक्टेंगल लेना है और इसके अंदर हम करेंगे ग्रेडियंट फिल। तो गाइस ये जो ग्रेडियंट है मैंने पहले ही बना के रखा हुआ था ताकि वीडियो लंबी ना हो। और इसका जो कॉम्बिनेशन है वो येलो का light yellow and dark yellow, यूँ कि आप कह लो ऑरेंज, इसका जो कॉम्बिनेशन रहने वाला है ग्रेडियंट का। तो यहाँ से जो मैंने पॉइंट बनाए थे पहले मैं इन पॉइंट को रिमूव कर देता हूँ। आपको कुछ नहीं करना है, उन पे इनको पिक करना है और इसको बाहर पैनल से बाहर फेंक देना है, ये ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएंगे। उसके बाद ये जो कलर है उसको एक साइड मैंने रखा है लाइट और एक साइड रखा है लिटिल बिट ऑरेंज टाइप का। और डायरेक्शन आप देख लेना, आपके लेफ्ट हैंड पे जो पैनल खुला हुआ है, ऑप्शन बार जो खुला हुआ है, वहाँ से आप डायरेक्शन सेट कर सकते हो। और ये जो कलर है यहाँ पे मैं एक पॉइंट और ऐड करूँगा अभी सेंटर में, उसको मैं कलर दूंगा हल्का सा लाइट लाइट कलर दूंगा, क्योंकि मैं यहाँ पे रखूँगा अपना टॉपिक, जो हमारा टॉपिक है उसको रखूँगा। तो यहाँ पे मैंने एक सेंटर में जो कलर रखा हुआ है एकदम लाइट रखा हुआ है। ये हमारा थ्री कलर का कॉम्बिनेशन है, ये जो ग्रेडियंट बना हुआ है आप देख रहे हो, ये काफ़ी काफ़ी अट्रैक्टिव काफ़ी अट्रैक्टिव है। तो इसको मैंने पहले मैं सेट कर लेता हूँ अच्छी तरीके से अपनी स्क्रीन पर। मैंने सेट किया इसको और इसको रखा मैंने थोड़ा यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों उसके बाद मैं अपना सब्जेक्ट पिक करने के लिए मैं आ जाऊँगा अपने ब्राउज़र पे। तो मैं आ गया यहाँ पे ब्राउज़र पे। यहाँ पर मैंने लग्जरी शूज़ में से एक पिक मैं कर लूँगा कॉपी। तो मैंने यहाँ से ये पिक कर ली कॉपी और यहाँ कर दी पेस्ट। कॉपी पेस्ट करना आपको कंट्रोल we control C, थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ। उसके बाद सिलेक्शन टूल से magic wand tool, magic wand tool आप डब्ल्यू की की प्रेस करोगे तो automatic magic magic wand tool sorry wand tool active हो जाएगा। तो इसके उसके बाद इसको अच्छे से पहले इसका सिलेक्शन बनाना है, जूम इन करके जूम आउट करके जो हमारा सब्जेक्ट है जो हमें चाहिए उसको आपको सिलेक्ट करना है। तो अच्छे से पहले मैं सेलेक्ट कर लूँगा। सिलेक्ट करने के बाद आपको करना है कंट्रोल जे। उसके बाद जो मेन लेयर है उसको आपको कर देना हाइड या फिर डिलीट। उसके बाद हमारा बचेगा सब्जेक्ट, इसको थोड़ा ट्रांसफॉर्म करके मैं रखता हूँ अपनी येलो वाली लेयर पे जो हमने ग्रेडियंट बनाया था। और जो हमारा सेंटर पॉइंट है उसको पहले मैं थोड़ा सेट करूँगा। पहले मैं इसको सेट कर लेता हूँ अपने सब्जेक्ट को। मैंने जो सेंटर पॉइंट है उसको थोड़ा नीचे ड्रैग करा। उसके बाद जो ऊपर का पोर्शन जो खाली रह गया है पहले मैं इस लेयर को हाइड कर देता हूँ। उसके बाद सिलेक्शन टूल से, मार्की टूल से मैंने सेलेक्ट किया और आप की प्रेस करोगे shift F shift plus F five key press करोगे तो कंटेंट अवेयर ओपन हो जाएगा। कंटेंट अवेयर से आपको कोई भी लेयर फिल करनी हो या फिर डिलीट करनी हो कोई भी चीज़ तो वो हमारे इस काम आता है। उसके बाद मैंने इसको रखा थोड़ा सा नीचे, थोड़ा यहाँ पर रखा मैंने। और उसके बाद मैं लूँगा एक लेयर, मैं एक नई लेयर लूँगा अपने सेट करने के बाद नई लेयर लूँगा और इस पर बनाऊँगा शेडो। तो यहाँ से मैं पहले ब्लैक कलर फिल कर लेता हूँ। तो यहाँ से मैंने ब्लैक कलर फिल करा और फिर लूँगा फिर लूँगा ब्रश टूल। बी प्रेस करोगे तो ब्रश टूल एक्टिव हो जाएगा और इसको करेंगे हम ट्रांसफॉर्म, कंट्रोल टी करेंगे और ट्रांसफॉर्म करेंगे। मीन्स हमारी जो शेडो है वो हमेशा वर्टिकल हॉरिजॉन्टल मेरे को कंफ्यूज हो रहा थोड़ा, तो कुछ लैंडस्केप टाइप की होनी चाहिए। तो हमारी ये है शूज़ की शेडो, मैंने इसको रखा शूज़ के नीचे, लाइक ये एक शेडो है और इसकी ओपेसिटी थोड़ी सी कर दी कम, ओपेसिटी थोड़ी सी कम कर दी। और इसी की दो कॉपी बनाएंगे कंट्रोल जे करने के बाद और इसको सेकंड वाले शूज़ के रखेंगे नीचे ताकि ये थोड़ा रियल टाइप का लगे, थोड़ी इसकी जो एक्टिविटी है मीन्स जो उसका लुक है वो जेन्युइन वाला है। उसके बाद मैं थोड़ा इसका उसको रैप कर देता हूँ। आपको कुछ नहीं करना, जिसको भी आपको रैप करना है उसको कंट्रोल टी करने के बाद माउस को राइट क्लिक करोगे तो रैप का ऑप्शन एक्टिव हो जाएगा। उसका ओपेसिटी चेक करने के बाद, ओपेसिटी ओके करने के बाद मैंने इसको यहाँ पे कर दिया फिनिश। उसके बाद मैं अगले अगले स्टेप पे आता हूँ। मैं बना रहा हूँ एक इलिप। मैंने टॉप पे एक इलिप बनाया। आपको लेफ्ट हैंड से टूल लेना है, इलिप टूल, सर्कल टूल, और इस पर मैंने किया black colour fill. Black colour fill करने के बाद मैं इसी की दो कॉपी बनाऊँगा। कंट्रोल सी कंट्रोल we कर लेना या फिर कंट्रोल जे कर लेना। और जो सेकंड वाला है उसको करेंगे हम अनफिल और उसको रखें उसको देंगे बॉर्डर वाइट कलर का और बॉर्डर का साइज़ देंगे टू। उसके बाद दोनों लेयर को करेंगे सेलेक्ट, ब्लैक वाली को भी और अपनी बॉर्डर वाली को भी, दोनों करना है सेलेक्ट। पहले मैं लेयर वाले पैनल पे आ जाता हूँ, मैं यहाँ से लेयर खोल लेता हूँ। मैंने लेयर वाले पैनल पे आके मैं दिखाता हूँ आपको। दोनों को सेलेक्ट किया और ऊपर से दिए अलाइनमेंट।
अलाइनमेंट दिया तो सेंटर में आ गया, सेंटर में आ गया। और अब मैं जो बीच वाला है उसकी थोड़ी ओपेसिटी रखूँगा कम। पहले मैं थोड़ा सेट कर देता हूँ उनको इनकी जगह पे। दोनों को कर दिया मर्ज, दोनों बन गई एक शेप। फिलहाल दोनों शेप एक शेप इसलिए नहीं बन रही क्योंकि दोनों में डिफरेंस है फिलिंग का और अनफिलिंग का। तो यहाँ पे मैंने दोनों ग्रुप कर दिया है, कंट्रोल जी कर दिया, ग्रुप कर दिया है। और जो अनफिल वाला जो बॉर्डर वाला पैनल है, जो बॉर्डर वाली हमारी शेप है, उसको हम थोड़ी ओपेसिटी कर देंगे कम, थोड़ी सी ओपेसिटी कम कर दी। उसके बाद दोस्तों मैं बनाऊंगा एक रेक्टेंगल। लेफ्ट हैंड से टूल लिया मैंने रेक्टेंगल का और यहाँ पे बनाया एक रेक्टेंगल। इसको भी हम देंगे ब्लैक फिल, बॉर्डर करेंगे नन। आपके सामने ऑटोमेटिक पैनल खुल जाता है जब आप कोई भी शेप बनाते हो। तो यहाँ पे मेरा ब्लैक कलर का पैनल खुल गया, तो मैंने ब्लैक कलर सॉरी फिल कर दिया है। उसको रखूँगा मैं हमारी जो लेयर है, जो हमारा जो ग्रुप है उसके नीचे, उसकी जो लेयर है रेक्टेंगल की लेयर है, आपको जो ग्रुप बना हुआ है उसके नीचे रखना है। आपको कुछ नहीं करना, बस मेरे स्टेप को फॉलो करना है। आप ऐसी ही शेप बना सकते हो और कुछ नया भी सीख सकते हो। तो मैंने इस लेयर को रखा नीचे। उसके बाद मैं थोड़ा उसका जूम इन कर लेता हूँ और मैं फिर लूँगा यहाँ से लेसो टूल, लेसो टूल और लेसो सॉरी पॉलीगन टूल, और पॉलीगन टूल से मैं एक शेप बनाऊंगा रेक्टेंगल टाइप की, क्योंकि मुझे ये शेप करनी है डिलीट। तो मैंने रेक्टेंगल टाइप की एक शेप बनाई है, इसको मैं अच्छी तरह इनके पॉइंटों को मिला लिया है और की प्रेस करना है डिलीट का। तो पहले मैं रिट्राइज कर लेता हूँ। इसको मैंने यहाँ से डिलीट कर दिया तो ये एक शेप बन गई है। आपने ऐसी शेप कई जगह पे देखी होगी जो कुछ ब्रोशर टाइप ब्रोशर टाइप की होती है, कुछ पीते टाइप की होती है। तो मैंने उसको यहाँ पे बनाया। उसके बाद दोस्तों मैंने इन तीनों कर लिया ग्रुप। तीनों ग्रुप करने के बाद तीनों को ग्रुप करने करने तीनों को ग्रुप करने के बाद आपको क्या करना है, आपको नेक्स्ट लेवल पे आना है। अगले लेवल पे हम आते हैं तो हम इसमें लिखेंगे टैक्स। हम थोड़ा टैक्स लिख देते हैं जो हमने शेप बनाई है। हमारी जो शेप्स होती है, जो हम शेप्स बनाते हैं गाइस, ये हमारे इन्फॉर्मेशन कुछ हेडलाइन ऐड करने के काम आती है। तो यहाँ पे मैंने टैक्स लिखे हैं सेवेंटी परसेंट ऑफ, मीन्स ये जो आप पोस्ट बना रहे हैं इस पर क्या ऑफर चल रहा है, seventy percent off. As a practice बना रहा हूँ मैं, तो मैंने सेवेंटी परसेंट ऑफ लिख दिया है, सत्तर परसेंट ऑफ लिख दिया है। और ये रेक्टेंगल हमारे इस काम आ गई है, तो उसको मैंने यहाँ। उसके बाद हम आते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप पे। तो यहाँ पर मैंने एक आइकन कॉपी किया है जो रिप्रेजेंट करता है कॉलिंग को, कि अगर आप कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट के लिए अगर आपको बात करनी हो या कुछ इन्फॉर्मेशन ले लियो, कोई भी जानकारी लेनी हो, तो ये कॉन्टैक्ट नंबर है, ये आइकन है, ये आपको शो करेगा कि ये जो नंबर है ये हमारे कॉलिंग के लिए है। तो अगर तो इनको मैंने रखा यहाँ पर। वैसे तो आजकल नंबर से लोग पहचान जाते हैं कि ये नंबर किस काम में आते हैं हमारे। तो ये आइकन लिया है मैंने, ये आइकन मैं इसलिए ले रहा हूँ ताकि थोड़ी पोस्ट हमारी अच्छी लगे, थोड़ा इसकी जो लुक है वो जेन्युइन वाली आए। तो मैंने यहाँ पे इनको रखा बॉटम में, थोड़ा मैं ट्रांसफॉर्म करके थोड़ा नीचे कर लेता हूँ और थोड़ा जूम इन करके करना है। थोड़ा जो भी आप काम करोगे, जो छोटे मोटा जो काम होता है, जिस जो हम काफ़ी सारी शेप्स होती हैं जो हमको छोटा रखना होता है, जिनको छोटा रखना होता है तो उनको हम जूम इन जूम आउट करके करते हैं तो बेहतर तरीके से होता है। तो मैंने इसको रखा बॉटम में जूते के। उसके सा उसके बाद इसके सामने हम करेंगे टैक्स ऐड करेंगे, नंबर ऐड करेंगे, जो कि आप समझ ही गए हो कि मैंने आइकन लगाया तो नंबर तो ऐड करना ही पड़ेगा ना गाइस। तो यहाँ तक मैं गैस करता हूँ, मैं उम्मीद है कि यहाँ तक आपको वीडियो अच्छी तरह समझ आ रही होगी और ऐसे ही कंटिन्यू बने रहना। मैं आपको पूरे तरीके से समझाते जाऊँगा, आप बस ध्यान से देखना और मेरे स्टेप को फॉलो करना। जो भी चीज़ समझ में नहीं आ रही हो, ज़्यादा स्पीड में नहीं बना रहा, स्लो बना रहा हूँ, डिटेल में बना रहा हूँ, आप आगे पीछे करके देख सकते हो। तो उसको मैंने सेम अलाइनमेंट दिया। आपको दोनों के लेयर को सेलेक्ट करना है और ऊपर से अलाइनमेंट देना है। आपको मैं पहले भी बता चुका हूँ और आगे भी बताता ही रहूँगा। तो मैंने रखा यहाँ पर, ये हमारा फर्स्ट पेज का जो येलो वाला पोर्शन था उसका पूरा हो गया। अब आते हैं हम नेक्स्ट पोर्शन पे, अपने ग्रीन वाले पोर्शन पे। यहाँ पे हम करेंगे डीपली डिटेल ऐड। तो जो हमारा जो ग्रीन वाला पोर्शन है यहाँ पे डीपली डिटेल ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैं एक पहले मैं थोड़ा इसको छोटा कर लेता हूँ, थोड़ा छोटा किया और उसको रख, उसको रखा नीचे। उसके बाद दोस्तों तो हम हम आते हैं अपने ग्रीन वाली लेयर पे। यहाँ पर हम डीपली डिटेल ऐड करेंगे। पहले मैं इसकी ओपेसिटी पूरी हंड्रेड परसेंट कर देता हूँ, जो हमारा जो कॉन्टैक्ट नंबर था उसकी ओपेसिटी कम थी। अब आते हैं हम अपने ब्राउज़र पे। यहाँ से मैंने ये शूज़ कॉपी किए, एज आ आइकन मैं इनको यूज़ करूँगा। लाइक ये हमारे एक आइकन है, ये आइकन नहीं सॉरी, ये हमारा लोगो है जो हम पोस्ट बना रहे हैं उसका लोगो है। तो मैंने इसको उसको बड़ा किया। उसके बाद मैं यहाँ से लेफ्ट हैंड से लूँगा इरेजर टूल और वन क्लिक में सारा बैकग्राउंड हो गया डिलीट। ये बैकग्राउंड रिमूवर है। और उसके बाद ये जो पोर्शन भरा है इसको मैं पहले सेलेक्ट कर लेता हूँ और डी डिलीट कर दूँगा, डिलीट की प्रेस करूँगा या बैक स्पेस की प्रेस प्रेस करूँगा तो ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा ये। इसको रखा मैंने यहाँ पर बोट सबसे टॉप में, क्योंकि ये हमारा कंपनी का एक लोगो है, एज अ लोगो है या कंपनी का नाम है, वो जो भी आप कहना चाहते हो कह लो। उसको मैंने रखा यहाँ पर। उसके बाद हम नीचे से जाएंगे, यहाँ पर एफ एक्स पे जाएंगे और कलर ओवरले पे जाएंगे और कलर ओवरले पर ये पैनल करेंगे ओपन। यहाँ से ये वाला कलर करेंगे पिक, येलो कलर पिक किया मैंने और इसमें कर दिया येलो कलर पिक, ताकि ये थोड़ा कॉम्बिनेशन बैठ जाए कलर का। इसको रखा मैंने यहाँ पर। उसके बाद मैं और डिटेल अभी ऐड करूँगा और टेक्स्ट ऐड करूँगा। उसके बाद गाइस मैं लिख रहा हूँ स्पेशल सेल्स, मीन्स जो हमारी जो पोस्ट है वो सेल के ऊपर ही है, सेल के ऊपर ही बन रही है। तो यहाँ पे मैंने लिखा स्पेशल सेल, इसको मैंने वाइट कलर दिया, बॉर्डर नन रखे और उसको मैंने फ़ॉन्ट दिया नॉर्मल बेसिक रेगुलर फ़ॉन्ट मैंने दिया है इसको। स्वीस का है, स्वीस के फ़ॉन्ट काफ़ी अच्छे होते हैं गाइस, आप डाउनलोड कर सकते हो Google पे सर्च मार के स्वीस के। तो ज़्यादातर खैर ऑटोमेटिक ही जो होते हैं वो ऑटोमेटिक आपके जो अगर आप photoshop डाउनलोड करो तो आपको मिल ही जाएंगे। उसके बाद मैंने लिखा स्पेशल सेल। उसके बाद मैंने एक रेक्टेंगल लिया और यहाँ पे बनाई एक शेप। लेफ्ट हैंड पे आपके टूल है रेक्टेंगल टूल, वहाँ से मैंने एक रेक्टेंगल लिया। उसके बाद मैंने यहाँ से कलर पिक किया ये वाला ग्रीन वाला, और इसको मैं कर दूँगा थोड़ा डार्क ताकि ये नज़र आए आपको। थोड़ा डार्क मैंने कर दिया, इसको रखा मैंने यहाँ पर, सेम अलाइनमेंट में रखना है आपको। उसके बाद मैं इसमें करूँगा कुछ ऐड, कुछ टेक्स्ट ऐड करूँगा, क्योंकि मैंने आपको बताया था जो हम शेप्स वगैरह बनाते हैं हमारे हेडलाइन के लिए इन्फॉर्मेशन ऐड करने के काम आते हैं। तो यहाँ पर मैं टेक्स्ट ऐड करूँगा।
This week only, यानी कि जो सेल है वो हमारी एक ही इस हफ्ते की सेल है और इसी हफ्ते रहने वाली है। इसको मैं रखूँगा इस रेक्टेंगल के बीच में ताकि जो this week only है ये ज़्यादा हाईलाइट हो, इसलिए मैंने इसको शेप में रखा है। और इसको दूंगा मैं बेसिक रेगुलर फॉन्ट। तो यहाँ पे मैंने इसको फॉन्ट देने के बाद इसको रखा बीच में और इसको दे दिया मैंने सेम अलाइनमेंट। उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर कुछ क्रिएटिव करने के लिए मैंने एक और एक इलिप बनाया है, थोड़ी मैं डिफरेंट शेप क्लियर कर रहा हूँ, आपने देखी होगी ये इस पोस्ट में होती है। मैंने एक क्लिप बनाया और इसी की इसी की चार कॉपी बनाऊंगा मैं। कंट्रोल सी कंट्रोल we कर लेना, या फिर ओल्ट के साथ ड्रैग कर लेना, या फिर कंट्रोल जे कर लेना। बहुत सारी बहुत सारी शॉर्टकट कीज़ है आपको कॉपी करने की। तो यहाँ पे मैंने तीन चार शेप बनाई है यहाँ पर। उसके बाद मैं लेयर पे जाकर चारों को कर लूँगा ग्रुप, कंट्रोल जी कर दूँगा और कंट्रोल जी करने के बाद इसी ग्रुप की दो कॉपी बनाऊंगा। कंट्रोल जे कर कंट्रोल जे करने के बाद इसी की कॉपी बना के ड्रैग करके मैं अपने राइट में लेके आऊँगा। राइट में लेके आया तो मैंने दोनों को आमने सामने रख दिया है, कुछ इस तरह की शेप बन गई है। और कुछ नहीं करना आपको, इनकी ओपेसिटी कर देनी थोड़ी सी कम। उसके बाद मैं और टेक्स्ट ऐड कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने Google से टेक्स्ट कर लिया कॉपी ताकि वीडियो लंबी ना हो, और इनके बीच की जो गैप है वो थोड़ा सा कम कर लिया मैंने यहाँ से। आपकी प्रॉपर्टीज़ में आप देख सकते हो, मैं प्रॉपर्टीज़ में प्रॉपर्टीज़ प्रॉपर्टीज़ है जो आपके राइट हैंड में, वहाँ से मैं कर रहा हूँ थोड़े चेंजेस और फ़ॉन्ट की थोड़ी चेंजेस कर रहा हूँ कि थोड़ा दिखाई दे और एकदम जगह पे बैठ जाए। एज अ प्रैक्टिस मैंने एक कॉपी किया है, तो एज अ प्रैक्टिस अगर आप कॉपी कर रहे हो तो आप भी कॉपी कर सकते हो। अदरवाइज़ अगर आप किसी एजेंसी या कंपनी के लिए बना रहे हो तो आप उनके अकॉर्डिंग ही डिटेल फिल करोगे। अदरवाइज़ प्रैक्टिस के लिए बना रहे हो तो कोई बात नहीं, आप कुछ भी कर सकते हो। तो मैंने इनको रखा यहाँ पर ताकि थोड़ा भरा भरा लगे, थोड़ी फील थोड़ी फील फुल फिल वाली फील आए। और इसी की बना लूँगा दो कॉपी में, एक रख लूँगा नीचे। कॉपी बनाने के लिए कंट्रोल जे भी है, कंट्रोल सी कंट्रोल we भी है, और, और ऑल्ट के साथ आप ड्रैग भी कर सकते हो। तो यहाँ पर दो कॉपी बना ली मैंने, दो लेयर बना ली। उनके बाद मैं इनके सामने थोड़े नंबर्स लिख देता हूँ, जैसे जो first information need and second information, कुछ ऐसे मैंने टेक्स्ट लिख दिए हैं ताकि थोड़ा अच्छा लगे, थोड़ी लुक अच्छी है। उसके बाद दोस्तों मैं थोड़ी सी और इसमें शेप्स वगैरह और टेक्स्ट वगैरह ऐड करूँगा। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर इलिप तो नहीं, मैं एक रेक्टेंगल बनाऊँगा। तो यहाँ पे मैं एक रेक्टेंगल बना लेता हूँ। मैंने एक रेक्टेंगल बनाया और फिर आपको आना है प्रॉपर्टीज़ में, राइट हैंड में इसको देना है अपना ऑरेंज कलर, इसको पिक कर लेना है। ऑरेंज कलर दिया मैंने यहाँ से, पिक कर लिया। उसके बाद इसको इसके जो कॉर्नर्स हैं प्रॉपर्टीज़ में आएंगे हम दोबारा, प्रॉपर्टीज़ में आएंगे, यहाँ पर नीचे आना है आपको और यहाँ प्रॉपर्टीज़ पे फिल कर देना है आपको। फोर हंड्रेड आप फोर हंड्रेड फिल करोगे तो ऑटोमेटिक ही ये पूरा सर्कल हो जाएगा। तो ये सर्कल हो गया, इसके राउंडेड, इसके जो कॉर्नर है वो राउंड हो गए। इसको रखा मैंने यहाँ पर। अब मैं इसके अंदर भी इंफॉर्मेशन ऐड करूँगा, like buy now, book now, order now, anything else, जो भी आप करना चाहो।
तो मैंने इनको रखा यहाँ पर और दोनों को किया सेलेक्ट, दोनों को सेलेक्ट और ऊपर से दिया अलाइनमेंट। दोनों को पहले सेलेक्ट करना है, अलाइनमेंट देना है। आप ड्रैग करके भी कर सकते हो अगर आपका अंदाज़ा अच्छा हो तो। तो मैंने इनको यहाँ पे सेम अलाइनमेंट दिए और सेंटर में रखा और दोनों को ड्रैग करके एकदम अपने शूज़ से लेकर नीचे तक की अलाइनमेंट सेम ही रखनी है। तो इसको रखा मैंने यहाँ पर, इसको थोड़ा मैं मैंने कर दिया ग्रुप ताकि इसको ड्रैग करने में आसानी हो। उसको कर दिया मैंने ऊपर। उसके बाद एज आ मैं एक एज आ इन्फॉर्मेशन के लिए मैं मैंने यहाँ पे एक वेबसाइट ऐड कर दिया, क्योंकि आजकल जो कंपनीज़ है, वैसे तो मैं ऐड नहीं कर रहा, वरना आजकल कंपनी के सोशल मीडिया अकाउंट, वेबसाइट वगैरह वगैरह काफ़ी चीज़ें होती हैं जो ऐड करने लायक होती हैं, बट मैं यहाँ पे वीडियो लंबी नहीं करना चाहता। उसको रखा मैंने यहाँ पर। उसके बाद मैं एक अलग शेप बनाना चाहता हूँ। ये शेप मेरी कुछ बन नहीं रही, मैं एक जिगजैग शेप बनाना चाहता हूँ तो बन नहीं पा रही। पेन टूल से मैंने कोशिश करी बनाने की, मतलब बना सकता हूँ बट मैं वीडियो लंबी नहीं करना चाहता, तो इसलिए मैंने जिगजैग कॉपी यहाँ से एक एक कॉपी कर लिया जिगजैग की। उसको रखा मैंने यहाँ पर और इसको मैं कलर ओवरले से, आप कलर ओवरले से किसी भी चीज़ का कलर चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे एफ एक्स पे जाएंगे, कलर कलर ओवरले पे जाएंगे और यहाँ से मैं वाइट कलर इसमें फिल कर देता हूँ और इसी की दो कॉपी बनाएंगे कंट्रोल जे करने के बाद, और इसको थोड़ा इस तरीके से लगाएंगे, इस इस तरीके से लगाएंगे कि इसकी लुक थोड़ी अच्छी आए। इसको मैंने रखा यहाँ पर और इस इन दोनों कर लूँगा ग्रुप और इस ग्रुप की बनाऊँगा मैं एक और कॉपी, उसको ड्रैग करके लाऊंगा नीचे, दोनों को ट्रांसफॉर्म कर दे, दोनों ट्रांसफॉर्म करता हूँ, दोनों को तो साइज़ कर लूँगा थोड़ा सा छोटा। तो पहले और उसके बाद गाइस हमारी जो पोस्ट है बन के एकदम रेडी है। उसके बाद मैं एक लास्ट चीज़ और आपको हमेशा चेक करनी है कि इस कि आपने कोई मिस्टेक तो नहीं करी, और अलाइनमेंट वगैरह और स्पेलिंग वगैरह सब कुछ चेक कर लेना है। तो यहाँ पर मैं पहले मैं सबके अलाइनमेंट चेक कर लेता हूँ और स्पेलिंग चेक कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने सारी पोस्टों को, मैंने सारी जो लेयर्स हैं उनको सेलेक्ट करा, सबको सेलेक्ट करना है। सबको सेलेक्ट करने के बाद ऊपर से टॉप में से एक ऑप्शन आता है, अलाइनमेंट का ऑप्शन आता है, आपने देखा था। तो यहाँ से सबको अलाइनमेंट देना है और ये जो हमारा जो शेप है मैं इसको थोड़ा छोटा कर देता हूँ। उसके बाद गाइस देखिए हमारी जो पोस्ट और सोशल मीडिया को बन के एकदम रेडी है। आप मुझे बताइए आपको कैसी लगी। अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। अगर आपको कुछ पूछना है या कुछ जानकारी चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हो। और डिस्क्रिप्शन में मेरे सोशल मीडिया लिंक भी हैं। और गाइस वीडियो को ऐसे ही प्यार देते रहना।